हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी भी आपके अच्छे तरीके से चल रही होगी। उन्नीस तारीख को यहाँ पे साथियों B S S C second inter level का जो वैकेंसी आया था, ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पर आया था। और इसके लिए मैं आपको बता दूँ यहाँ पे एग्जामिनेशन शेड्यूल को लेकर के क्या कुछ एग्जामिनेशन हो सकता है। अगर आप अभी भी लापरवाही कर रहे हैं तो आपके हाथ से जॉब निकल सकता है, आप इसमें फाइनली फाइट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो अंदर से सूचना आ रही है यहाँ पे वो सुनने के बाद आपके पैरों तले ज़मीन खिंच जाएगी, क्योंकि यहाँ पे BSSC पूरे अलर्ट मोड में है और ये चूँकि चुनाव भी है इस बार, तो बहुत जल्द ही यहाँ पे वैकेंसी को पूरा करने के चक्कर में है ये लोग। तो आपको भी पहले से तैयार रहना होगा और तैयारी को अपने जोरों शोर से करना होगा। यहाँ पे देखिए जो भी अपडेट आके आ रही है, दे, देखेंगे साथियों यहाँ पे जो आज ही का पेपर है, यहाँ पे पटना संस्करण है, यहाँ पे देखेंगे तो निम्न वर्गीय लिपिक के ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पर भर्ती होगी, रिजल्ट अप्रैल चौबीस तक, यानी जो फाइनल रिजल्ट की ये बात हो रही है। और यहाँ पे निम्न वर्गीय लिपिक है, इसमें आपका राजस्व कर्मचारी है, पंचायत सचिव का भी इसमें भर्ती है, जिसमें पंचायत सचिव का आपका पैंतीस सौ उनसठ और यहाँ पे आपका जो राजस्व कर्मचारी है उसका पैंतीस सौ बत्तीस के आसपास वैकेंसीज थी और बाकी सब लिपिक वर्गीय थे यहाँ पे। तो उन सब के लिए यहाँ पे ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पर भर्ती होने वाली है। अगर आप भी लापरवाही कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि आराम से तैयारी करेंगे, तो आप पछतावे में पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे समय आपका बहुत कम मिलने वाला है। देखेंगे द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर राजस्व कर्मचारी और निम्न वर्गीय लिपिक के ग्यारह हज़ार अंठावन, यहाँ पर गलत दिया अंठावन अंठानवे होगा, पदों पर बहाली के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और इसका फाइनल रिजल्ट अप्रैल 2024 तक जारी हो जाएगा। BPSC का यहाँ पे लक्ष्य है कि आवेदन लेने के एक माह में स्क्रूटनी कर दिसंबर के अंत तक, चूँकि आप सबको पता है कि यहाँ पे ग्यारह नवंबर तक आपका फॉर्म भरवाया जाएगा, तो पूरे नवंबर इसके पास समय है आयोग के पास में कि ये अपना यहाँ पे, तो इनके पास पूरे समय है कि ये नवंबर में आपका स्क्रूटनी कर लेंगे फॉर्म का, और स्क्रूटनी करने के बाद यहाँ पे ये इनका मेन लक्ष्य है कि दिसंबर के अंत तक या जनवरी के शुरू में परीक्षा ले लेंगे और मुख्य परीक्षा ये मार्च में ही ले लेंगे और जिसका फाइनल रिजल्ट आपको अप्रैल तक दे देंगे। चूँकि आप सबको भी पता है कि चुनाव होने वाला है, तो ये आठ साल वैकेंसी नहीं लगने वाली है और आठ साल बल्कि यहाँ पे आयोग का जो यहाँ पे देख रहे हैं, जो भी अंदर की खबर आ रही है यहाँ पे, यह है कि आपका अप्रैल में फाइनल रिजल्ट देने की तैयारी में है ये लोग। तो इंटरमीडिएट उत्तीर्ण युवाओं के लिए बाईस प्रकार के पदों पर ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों के लिए सत्ताईस दिसंबर से ग्यारह नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन होगी। आप लोग अच्छे से आवेदन करेंगे। मैं इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा जिसमें आपका कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगेगा, ताकि चूँकि जॉब होने के बाद भी वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में दिक्कत ना हो आपको। तो तैयारी में अभी से लग जाए आपको, क्योंकि जनवरी लास्ट दिसंबर या फर्स्ट जनवरी में आपका पीटी का एग्जाम हो जाएगा और जल्द ही जल्द जारी करके मार्च में आपका मेंस भी हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी कम समय आपको मिल रहा है। तैयारी में अभी से लगे आप लोग, समय को बिल्कुल भी किल ना करें आप लोग और अच्छे से तैयारी करें। मिलते हैं जल्द ही नए अपडेट में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।